चलिए आगे बढ़ते हैं बता दे के नेपाल के बिराट नगर में भारतिय वानीचे दूतावास काराले के बाहर एक बम धमाका हुआ है इसे परिसर की दिवार शतिग्रस्त हो गई मीडिया रिपोर्ट में मंगलवार को यह जानकारी दी गई काटमान्डू पोस्ट की एक रिपोर्ट के अनुसार मोरांग के एसपी आरुन कुमार बीसी ने कहा कि धमाका सोंबार रात इबारत के पीछे खुली जगा पर हुआ था और इस धमाके की बज़़ा से दिवार मामुली रूप से शतिग्रस हुई है पुलिस ने ये भी जानकारी दी कि धमाके के कानों की फिलाल जान चल रही है जान्सकरता दिकारियों को ये भी शक है कि ये धमाका इस्थानी राचनेतिक समों के कारीकरताओं ने किया है पार्टी निकल बिरात नगर में समाले हर्ताल का अहवान भी किया वहीं दूसरी तरह विस्पोर्ट के बाद मोके पर सुरक्षा कड़ी कर दी गई है सूत्रों ने बताया कि विस्पोर्ट रात करीब 8 बच कर 20 मिनट पर हुआ था इससे दिवार में छेध हो गया घटा के समय कोई भी कराले में मौजूद नहीं था बिरात नगर नेपाल के उद्योगी कराधानी है और बिहार की सीमा से करीब 6 किलो मिटर उत्तर में स्थित है